Ayurveda home care में आपका स्वागत है। आमतौर पर हम सभी दिन भर तो अपनी त्वचा की देखभाल कर लेते हैं। घर, दफ्तर के काम और दिन भर की भाग दौड़ के बाद जब सोने का मौका मिलता है, तब दिल करता है कि सीधे बेड पर कूद जाएँ। लेकिन अगर आपको अपनी खूबसूरती कायम रखनी है तो सोने से पहले आपको सात छोटे से उपाय करने होंगे, जिन्हें सोने से पहले करके आप निखरी जवां त्वचा पा सकते हैं। तो चलिए जानते हैं कौन से हैं ये उपाय। सबसे पहला, मेकअप को हटाएँ। सोने से पहले अच्छे क्लेंजिंग मिल्क से मेकअप जरूर हटाएँ, क्योंकि अगर आप ऐसा नहीं करेंगी तो आपकी स्किन सांस नहीं ले पाएगी। लिहाजा आपके चेहरे पर कई दाग धब्बे, पिंपल और एक्ने नजर आने लगेंगे। दूसरा, चेहरे की मसाज करें। अगर आपको लगता है कि आपकी त्वचा बेजान नजर आने लगी है तो रोज रात को अपने हाथों से चेहरे की अच्छी तरह से मसाज करें। ऐसा करने से ब्लड सर्कुलेशन बढ़ता है और त्वचा में निखार आता है। फेशियल के लिए नेचुरल चीजों का इस्तेमाल करना ज्यादा कारगर साबित होता है। तीसरा, नहाएं। दिन भर की थकान मिटानी है तो नहाइए जरूर। ऐसा करने से शरीर पर मौजूद गंदगी भी साफ हो जाएगी और रोम छिद्र के खुलने से त्वचा सांस भी ले सकेगी। हो सके तो नहाने के पानी में दो चम्मच शहद और पाँच चम्मच दूध भी मिला लें। इससे आप और फ्रेश महसूस करेंगी। ठंड के मौसम में अगर रात को नहाना मुमकिन नहीं तो गर्म पानी के तौलिए को भिगोकर पूरे शरीर को अच्छे से पोंछ लें। चौथा, त्वचा को मॉइस्चराइज करें। नहाने के बाद न सिर्फ चेहरे पर बल्कि पूरे शरीर पर क्रीम, लोशन या नारियल तेल लगाकर उसे मॉइस्चराइज करें। त्वचा की नमी कायम रखने के लिए ये जरूरी है। होठों पर लिप बाम और चेहरे पर नाइट क्रीम लगाएं। पांचवा, बालों में कंघी करें। अगर आप चाहती हैं कि आपके बाल लंबे हों तो रोज रात को सोने से पहले कंघी करके सोएं। हो सके तो हल्की चोटी बना लें, इससे बालों का झड़ना भी कम हो जाएगा। दरअसल बालों में कंघी करने से ब्लड सर्कुलेशन बूस्ट होता है और जड़ें मजबूत होती हैं। छठा, आंखों को धोएं। दिन भर की थकान हमारी आंखों को भी बोझिल कर देती है। ऐसे में बेहतर होगा कि आप अपनी आंखों को अच्छी तरह से पानी से धोएं और उसके बाद ही सोने जाएं। ऐसा करने से डार्क सर्कल्स होने की आशंका भी कम हो जाएगी। सातवां, ब्रश करें। ये सलाह तो बचपन से दी जाती है कि रात को सोने से पहले अच्छे से ब्रश करना चाहिए। सफेद और स्वस्थ दांतों के लिए और आपकी खूबसूरत स्माइल के लिए ये बहुत जरूरी है। फेस ग्लो और गोरा रंग पाने के लिए कई तरह के कॉस्मेटिक, लोशंस और ब्यूटी क्रीम्स तो आपने ट्राई किए ही होंगे, पर मन चाहे परिणाम नहीं मिल पाते और कई कई बार क्रीम इस्तेमाल करने से स्किन खराब भी हो जाती है। ये तो आप जानते ही हैं कि बेजान त्वचा की वजह से कील मुहासे, रिंकल्स, छोटे-छोटे दाने जैसी परेशानियां भी होने लगती हैं। अब आप कहेंगे कि ऐसे में क्या करें? जवाब बहुत सिंपल है। फेस की ब्यूटी बनाए रखने, pimples, dry skin, oily skin जैसी समस्याओं के लिए सबसे बेहतर और घरेलू नुस्खे।
आज हम बात करेंगे कुछ ऐसे ही घरेलू नुस्खों की, जो फटाफट आपके फेस को गोरा और चमकदार बना देता है। अब देखिए, कई बार हमने पार्टी या किसी फ़ंक्शन पर जाना होता है, पर समय ही नहीं होता। ऑफ़िस से आए हैं या घर पर और भी मेहमान हैं, ऐसे में तैयार होने का टाइम बहुत कम है। तो हम आपको बताते हैं ऐसे घरेलू उपाय और फेस पैक जिससे आपका चेहरा मिनटों में दमक उठेगा। सबसे पहले तो आपको चेहरे को साफ़ करने की ज़रूरत है। इसके लिए आपको चाहिए एक केतली, पानी और थोड़ी सी रुई। केतली में पानी डाल के गर्म करने के लिए गैस पर रख दीजिए। अब जब भाप निकलने लगे तो चेहरे को केतली के पास लेकर जाएँ और त्वचा को भाप लगने दें। और अब रुई के टुकड़े को लें और चेहरे पर घिसते रहिए। भाप लगने से डेड स्किन सेल्स ढीले हो जाएँगे और रुई के अंदर चिपक कर निकल जाएँगे। अब बारी है चेहरे को गोरा करने और चमकदार बनाने की। इसके लिए हमें चाहिए मुल्तानी मिट्टी, चंदन पाउडर और कच्चा दूध। एक कटोरा लीजिए, उसमें एक बड़ा चम्मच मुल्तानी मिट्टी, एक बड़ा चम्मच चंदन पाउडर और थोड़ा सा दूध डालकर गाढ़ा मिक्सचर बना लीजिए। अब इसे चेहरे पर लगा लीजिए। 15-20 मिनट तक इसे चेहरे पर रहने दीजिए, फिर ठंडे पानी से धो लें। अब जब आप शीशे में देखेंगे तो हैरान हो जाएँगे अपने चेहरे की चमक को देखकर। अगर घर पर मुल्तानी मिट्टी नहीं है तो हम एक तरीका और बताते हैं। चीनी को थोड़ा सा पानी में उबाल लें और गाढ़ा बना दें। ठंडा होने पर इसमें नींबू का रस मिला दें और चेहरे पर लगाकर इसे सूखने दें और फिर बाद में इसे घिस के निकालें ताकि छोटे-छोटे बाल भी निकल जाएँ और डेड सेल्स भी। ये तो हुई बात फटाफट गोरा होने और चेहरे पर चमक लाने की। अब अगर आप इन नुस्खों को रेगुलर यूज करेंगे तो आप पाएँगे आपका चेहरा परमानेंटली गोरा और चमकदार हो जाएगा। तो कैसे लगे हमारे आज के नुस्खे? हमारा वादा है हम लाते रहेंगे ऐसे ही फायदेमंद नुस्खे। तो अभी सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल। Ayurveda Home Care है आपके घर का डॉक्टर। धन्यवाद।